झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने सदन में एक लाख एक हज़ार एक सौ एक करोड़ का बजट पेश किया, जिसमें सबसे ज़्यादा खर्च सोशल सेक्टर पर किया गया और यह खर्च पिछले वर्ष से ग्यारह परसेंट ज़्यादा है। तो दोस्तों, झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने सदन में एक लाख एक हज़ार एक सौ करोड़ का बजट पेश किया है झारखंड के लिए और इसमें सबसे ज़्यादा जो खर्च बताया गया है वह सोशल सेक्टर पर किया गया है इस प्रकार से। और यह जो खर्च है सोशल सेक्टर पर किया गया खर्च पिछले वर्ष की तुलना में ग्यारह परसेंट ज़्यादा है। तो इसके बारे में पूरी जानकारी को बताता हूँ। तो इस बजट में क्या हुआ है, क्या क्या योजनाएँ जो हैं जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है, ये सारी चीज़ों को मैं अभी आप लोगों को एक एक करके बताऊँगा। हो सकता है यहाँ से झारखंड के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए, तो आप लोगों को पूरी जानकारी को जरूर से जरूर देखना है। तो यहाँ पे चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं खेती किसानी। तो खेती किसानी में क्या हुआ है, गोधन न्याय योजना के तहत सरकार गोबर खरीद कर खाद तैयार करेगी। तो दोस्तों यहाँ पे खेती किसानी में से गोधन योजना का तहत यानी कि गोधन जो योजना है उसके तहत सरकार जो है किसानों से गोबर खरीदेगी और फिर इस गोबर से खाद तैयार करेगी और खाद को फिर से खेतों में बांट दिया जाएगा, खेतों में दे दिया जाएगा किसानों के द्वारा। तो इससे फिर ज़्यादा फसल होने की ज़्यादा संभावना है, उम्मीद है। तो इस गोधन न्याय योजना के तहत सरकार जो है गोबर खरीद करके खाद तैयार करेगी। तो यह खेती किसानी के लिए यानी कि किसानों को भी इसमें कुछ फ़ायदा होगा, तो इसी कारण से यह इस बजट में बोला गया है, बताया गया है। गरीबों के लिए बात करते हैं तो गरीबों के लिए क्या है, राशन दुकानों से प्रति एक रुपये किलो की दर से दाल का वितरण होगा, जिससे चौंसठ लाख कार्डधारी लाभान्वित होंगे। तो दोस्तों गरीबों के लिए यह बताया गया है कि जो भी यहाँ पे राशन दुकान है, जन प्रणाली के वितरण दुकान है, वहाँ से प्रति एक रुपया में एक किलो दाल का वितरण भी अब किया जाएगा और इससे जो है चौंसठ लाख कार्डधारी हैं जो कि फायदेमंद होंगे, उनको फ़ायदा होगा। तो जिस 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 भी परिवार के पास में चौंसठ लाख यानी कि बताया गया है, तो उनके पास अगर कार्ड है तो वे एक रुपये प्रति किलो की दर से अब दाल भी उनको मुफ्त में मिलेगा राशन दुकानों से। शिक्षा, शिक्षक और विद्यार्थी, इसमें क्या है, इनके लिए क्या है, इसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना के बारे में कहा गया है और गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना क्या है, तो इसमें है कि जाड़े में बच्चों को गर्म पोशाक मिलेगी। तो दोस्तों जब ठंडा का मौसम आएगा तो उसमें जो है बच्चों को ठंड से बचाने के लिए गर्म पोशाक मिलेगी। तो यह गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना के तहत यह दिया जाएगा इस बजट में, इस प्रकार से कहा गया है, बताया गया है।
मुख्यमंत्री सारथी योजना, यह भी एक योजना है जो सरकार के द्वारा बोला गया है, बताया गया है। तो इससे क्या है, तो इसमें है कि जो भी स्टूडेंट हैं जो डिग्री प्राप्त कर चुके हैं उनको प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए तैयार किया जाएगा, उनके लिए कुछ व्यवस्था किए जाएंगे इस मुख्यमंत्री सारथी योजना के तहत। तो यहाँ पर डिग्री धारक जो भी स्टूडेंट होंगे उनको कंपटीशन एग्जाम के लिए भी तैयार करने की योजना है सरकार की। तो यह मुख्यमंत्री सारथी योजना का है। अब देखिए यहाँ पर जो भी है कहा गया है, अब वो कित, कितना किस प्रकार से काम करता है, उसका जो रिजल्ट कैसे आता है, ये तो अब आगे आने वाले वक्त ही बताएंगे। लेकिन यहाँ पर हम लोगों को जानना है कि मुख्यमंत्री सारथी योजना के तहत में इस प्रकार से काम होगा। जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना, तो यह भी एक छात्रवृत्ति योजना के बारे में कहा गया है। जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना, इसके तहत में क्या है, तो इसमें है S T, S C, O B C और माइनॉरिटी के जो छात्र हैं उन सबको स्कॉलरशिप दिया जाएगा। यानी कि आदिवासी जात, आदिवासी जनजाति, आदिवासी जो है, उसके बाद आदिवासी के अलावा में ओबीसी है, फिर एससी हैं, अनुसूचित जाति हैं, उसका अल्पसंख्यक जो है, उन सभी के जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी अब यहाँ पे स्कॉलरशिप यानी कि छात्रवृत्ति दी जाएगी। यह जयपाल सिंह मुंडा पारदर्शी छात्रवृत्ति योजना के तहत इस प्रकार के यहाँ पर कहा गया है। इसके अलावा में गोला में एक डिग्री कॉलेज खुलेगी, साथ ही साथ चौदह एकलव्य विद्यालय की स्थापना होगी, नौ आश्रम विद्यालय, पीजीटी आवासीय विद्यालय और एक आवा एसटी आवासीय विद्यालय की भी स्थापना होगी। तो यहाँ पर इस बजट में कहा गया है कि गोला में है एक डिग्री कॉलेज खुलेगी, उसका स्थापना होगा, साथ साथ में फोर्टीन एकलव्य विद्यालय भी खोले जाएंगे और फिर नाइन आश्रम विद्यालय खोले जाएंगे, फिर पीजीटी के लिए आवासीय विद्यालय भी खोली जाएगी और आदिवासियों के लिए आवासीय विद्यालय भी खोले जाएंगे। तो यह शिक्षा, शिक्षक और विद्यार्थियों के लिए इस बजट में कहा गया है। अब बात करते हैं गांवों के लिए, ग्रामीणों के लिए क्या है, तो वह है कि गरीब और किसानों को हर महीने सौ यूनिट बिजली मुफ्त दी जाएगी। तो यहाँ पर गरीबों और किसानों के लिए कहा गया है कि हर महीने सौ यूनिट की बिजली मुफ्त में दिया जाएगा, जो कि एक अच्छी पहल है। अब देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। फिलहाल तो सरकार की ओर से घोषणा हुआ है और जो बजट हुआ है उसमें यह कहा गया है तो सौ यूनिट का जो है बिजली अब मुफ्त मिलेगा। गरीब जो हैं और साथ साथ किसान जो हैं गाँव के, उनको यह सौ यूनिट की बिजली मुफ्त मिलेगी। साथ ही साथ गांव के लिए क्या है, तो गांव के लिए है कि खेलों के विकास के लिए सिद्धो कान्हू युवा क्लब की स्थापना गांव में होगी, जिससे जो है गांव के युवा विकास करेंगे। तो यहाँ पे गांव के युवाओं के लिए सिद्धो कान्हू युवा क्लब की स्थापना की जाएगी, जिससे कि खेलों के विकास में आगे आएंगे और खेलों में विकास होगा, साथ ही साथ उनका अपना भी विकास होगा। तो यह गांव और ग्रामीणों के लिए है सिद्धो कान्हू युवा क्लब की स्थापना। दोस्तों अब मेडिकल क्षेत्र में यानी कि स्वास्थ्य क्षेत्र में क्या है इसको भी देख लेते हैं। तो कांके में मेडिको सिटी की स्थापना की जाएगी, साथ ही साथ सरायकेला, खूंटी, लोहरदगा में जिला अस्पताल खुलेंगे और आदिम आदिवासियों के लिए बाइक एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत भी होगी। तो दोस्तों यहाँ पे स्वास्थ्य क्षेत्र में सरकार की ओर से इस बजट में कहा गया है, घोषणा हुआ है कि कांके में मेडिको सिटी की स्थापना होगी। तो ये जो कांके रांची में है, मेडिको सिटी की स्थापना की जाएगी। साथ ही साथ सरायकेला खरसावां जिला, खूंटी जिला और लोहरदगा जिले में जिला अस्पताल भी बनाया जाएगा, जिससे कि स्वास्थ्य क्षेत्र में कुछ ज़्यादा विकास हो, स्वास्थ्य क्षेत्र में लाभान्वित हों जितने भी जन जो जाति हैं, जो कि यहाँ पे ग्रामीण शहरी सभी जाति के लोगों को इसका फ़ायदा हो। और यहाँ पर एक चीज़ इम्पोर्टेंट कहा गया कि जो आदिवासियों में से आदिम आदिवासी जो हैं उनके लिए बाइक एम्बुलेंस की भी शुरुआत की जाएगी, यह भी इसी स्वास्थ्य क्षेत्र वाले बजट में कहा गया। तो आदिम आदिवासियों के लिए बाइक एम्बुलेंस की शुरुआत की जाएगी। दोस्तों अब इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं तो यहाँ पर साहिबगंज में हवाई अड्डा का निर्माण का भी बात हो रहा है, तो हो सकता है वहाँ पर भी साहिबगंज में भी हवाई अड्डे का निर्माण की जाएगी, स्थापना बहुत जल्द उसकी रूपरेखा तैयार की जाएगी। तो यहाँ आप लोगों को ध्यान रखना है। तो अगला जो है हवाई अड्डा हम लोग का अगर यहाँ पे बनता है तो वो साहिबगंज में होगा, इस प्रकार का यहाँ इस बजट में कहा जा रहा है। अब यहाँ पर शहरी विकास की बात करते हैं तो शहरी विकास में क्या है, तो साहिबगंज में इंडस्ट्रियल कम लॉजिस्टिक पार्क का निर्माण किया जाएगा। तो यहाँ पर साहिबगंज जिले में इंडस्ट्रियल कम लॉजिस्टिक पार्क का निर्माण होगा, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो इस बजट में इस प्रकार से कहा गया। तो यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हुआ है कि एक लाख एक हज़ार एक सौ करोड़ का बजट पेश किया गया है, जिसमें से सबसे ज़्यादा जो खर्च हुआ है वह सोशल सेक्टर पर किया गया है। ये दोनों आपको ध्यान रखना ही है। साथ ही साथ गोधन न्याय योजना आपको याद रखना है। और इसके अलावा में आपको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो ध्यान रखना है वो भी है कि एक रुपये प्रति किलो की दर से दाल का भी अब वितरण किया जाएगा। इसके बाद गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना जो है वो भी ध्यान रखना है। मुख्यमंत्री साथी योजना ये क्या है इसको भी याद रखना है। और जयपाल सिंह मुंडा पारदर्शी छात्रवृत्ति योजना वो भी आप लोगों को याद रखना है। हो सकता है यहीं से क्वेश्चन पूछ लिया जाए। इसके बाद आपको यहाँ पर आदिम आदिवासियों के लिए जो बाइक एम्बुलेंस की शुरुआत होगी वो भी ये इम्पोर्टेंट है। और कांके में मेडिको सिटी की स्थापना होगी ये भी, और सिद्धो कान्हू युवा क्लब की जो गाँव में स्थापना होगी ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। और सौ यूनिट बिजली मुफ्त दी जाएगी ये भी इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा में जो है हवाई अड्डे का निर्माण जो होना है, जो होगा उसके बारे में, वो साहिबगंज ज़िले में होगा। और फिर इंडस्ट्रियल कम लॉजिस्टिक पार्क का जो निर्माण होना है वो भी साहिबगंज में होगा। तो इतनी सारी जानकारी का आप लोगों को ध्यान में रखना ही रखना है, यहीं से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। तो झारखंड बजट, झारखंड करेंट अफेयर्स में ये तो इम्पोर्टेंट है ही। अब थोड़ा सा दोस्तों बात करते हैं कि इस बजट में किस ज़िले को क्या चीज़ मिला है। तो ये अभी देख लेते हैं इसको, किस ज़िले को क्या क्या चीज़ मिला है इस बजट में।
यहाँ पर है देखिए सबसे पहले जो दुमका जिला है उसके बारे में, तो मसलिया रानेश्वर मेगा लिफ्ट योजना ये भी आप लोगों का होगा। साथ ही साथ वहाँ पे तारामंडल और कन्वेंशन सेंटर भी खोले जाएंगे दुमका में। तो मसलिया रानेश्वर मेगा लिफ्ट योजना, तारामंडल और कन्वेंशन सेंटर की स्थापना होगी, ये कहा गया इस बजट में। रामगढ़ में बात करते हैं तो गोला में एक डिग्री कॉलेज खोला जाएगा, ये तो मैंने आप लोगों को थोड़ी देर पहले बता ही दिया। रांची में बात करते हैं तो यहाँ पे science city, medico city, eco tourism park, inner ring road, city bus सेवा और आवासीय परियोजना, तो ये सब सारी चीज़ें जो है वो रांची में होगी। इसके बारे में काम आगे किया जाएगा इस बजट में कहा गया है। तो साइंस सिटी, मेडिको सिटी और inner ring road, city bus सेवा और आवासीय योजना ये होगा रांची ज़िले में। इसके बाद में देवघर की बात करते हैं तो यहाँ पे तारामंडल वो आवासीय परियोजना की शुरुआत होगी यहाँ पे, ये कहा गया है। सरायकेला में कहा गया कि तो जिला स्तरीय अस्पताल के रूप में विकसित होगा अनुमंडल अस्पताल वो अनुमंडल कार्यालय का निर्माण। तो यहाँ पे सरायकेला जिला में जो है वह अनुमंडल अस्पताल अनुमंडल कार्यालय का निर्माण होगा। खूंटी जिला की बात करते हैं तो यहाँ पे अनुमंडल अस्पताल का जिला स्तरीय अस्पताल के रूप में विकसित किया जाएगा, ये अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आप लोगों को बताया। लोहरदगा में भी देखते हैं तो यहाँ पे अनुमंडल अस्पताल को जिला स्तरीय अस्पताल के रूप में विकसित किया जाएगा। तो यहाँ पर मेडिकल क्षेत्र में कुछ अच्छे काम होंगे। गोड्डा में समाहरणालय की स्थापना की जाएगी, समाहरणालय बनाया जाएगा गोड्डा में। धनबाद में कहते हैं तो धनबाद में सिटी सेवा, सिटी बस सेवा और समाहरणालय यहाँ भी बनेगा। सिटी बस सेवा जो कि रांची के जैसे ही सिटी बस सेवा का भी यहाँ होगा और फिर समाहरणालय जो कि गोड्डा में भी होगा और यहाँ धनबाद में भी होगा, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। गुमला जिले की बात करते हैं तो गुमला में अनुमंडल कार्यालय का निर्माण होगा, तो वहाँ पे अनुमंडल कार्यालय का निर्माण किया जाएगा गुमला में। साहिबगंज में इंडस्ट्रियल कम लॉजिस्टिक पार्क वो हवाई अड्डा का निर्माण, तो यहाँ पे अभी मैंने बताया ही था कि यहाँ पे इंडस्ट्रियल कम लॉजिस्टिक पार्क का निर्माण होगा और साथ ही साथ हवाई अड्डा का भी निर्माण होगा, उसमें भी काम किया जाएगा। जमशेदपुर की बात करें तो यहाँ पे सिटी बस सेवा को फिर से अच्छा किया जाएगा, यहाँ पे सिटी बस सेवा को शुरू किया जाएगा अच्छे तरीके से। तो, तो यहाँ पे आप लोगों ने देख लिया कि किस जिला को क्या मिला है। तो ये आप लोगों को जितने भी मैंने बताया वो इंपॉर्टेंट हो सकता है झारखंड के जो एग्जाम होने वाले हैं उनमें इन सारी चीज़ों से आप लोगों को क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो आप जो भी है यहाँ पे बजट है उसको बिल्कुल अच्छे तरीके से देख लेंगे, ध्यान रखेंगे।